पिश्करे मिस्र फर्मान दे धूरम धूब की सरवराई हैं आमून हीवियों के साथ बरसों परसरे पैकार रहने के बाद काम्याब उ कमरान मिस्र वापस लोटता है दरूद हो मिस्र के खुदावंद कार और फर्मा रवाई अजीम जनाब आखनतून पर दरूदे खुदावंद बर फर्मान दे पारा मुआ और रुदा मूद अगर फर्मा रवा इजाद मरहमत फर्माएं तो जंग के तमाम सुर्टहाल उनके गोश्ट गुजार की जाए अगरचे फर्मान दे हॉरम हूप और लशकर मिस्र की सलाहियतों और काम्याबियों की खबरे हम तक पहुँच चुकी है लेकिन खुद उनकी जबान से सुनने का लुद्फी कुछ और है ये सब खुदावन आखनतून की लुद्फ और इनाथ है उनके बादशागी माँ एहलो अयाल गर्दा ने उड़ा दिखए और उनके अज़साद में मैं फर्मान दे हॉरम हूप की पैदर पे काम्याबियों और जाफिशानियों को गदर की निगासे देखता हूँ मगर आली जनाब बहुत सी बातें अभी बयान करना भागी हो मुझ में खत्लों खारतगरी के मतालिक सुनने का होस्ता नहीं अगर्चे मैं जानता हूँ कि मिस्र का अमन और इस्तहकाम आपकी फिदाकारियों और जाफिशानियों के मरहूने मिननत है और अगर आपकी शुजात और इस्तिकामत नहोती तो शायद आज मिस्र भी नहोता जनाब फर्मा रवा जन्गी सुरत हाल के मतलिक तो सुन लेंगे लेकिन खून खराबे की जिकर से इस्तिनाब कीजिए जनाब हौरम हूँ कुछ इस तरह जन्गी अहवाल बयान कीजिए जो ख़दावन दे आखरतून को आदूदा न करे बिनरूस हमारे बहादर और ठके मांदे फौजी सरवराहान की खातर तवाज़ों नहीं करोगे लड़ा इने तो देखो आखर कितनी गंदुम खरी देंगे जो इतने सारे थेले लेकर आए है सुनक्या गुबारे की तरह पूले में पेट तो देखो इने भरने के लिए तो इससे कहीं ज्यादा गंदुम दरकार होगी ये कौन लोग है ये शुमाली अलाका जान से आए हैं ये लोग गंदुम खरीब ने आए हैं यारी हमाले पास इतनी गंदुम होगी के ने भी दी जाए तो काहिना ने मावद भी गंदुम लेने के घरसे ता शरीब लाए है जी हाँ वो भी तीन गुना कीमत है इस वक तो मावद आमून की आलत इन से भी बतर है आप हमारी मदद क्यों नहीं करते पहली बात तो ये है कि ये लोग खावरी हैं और हमारी तरह इनसान है और दूसरी बात ये कि ये लोग बसों से मिस्र को खिराच देते रहे हैं और अपने आमदनी का एक कसीर हिस्सा हुकूमत मिस्र के हवाले करते रहे हैं अब जबके इन्हें कहत दर्देश है तो हमारा ये फर्स बनता है कि हम उनकी मदद करें जब क्या हमून एक सर्वत्मन खुदा है क्या है कि वो अपने उस अजीम खजानों में से कुछ दॉलत अपने ही माबद के काहिनों पर सर्फ कर दे था, कभी था, लेकिन अब आमून दॉर्दमन नहीं दा, जो कुछ तासक तुमने ले लिया आली जिनाब, ये खजान जी ये माबद आमून है नादानस दुगे में आपने एक अच्छी खबर दे भी है अच्छी खबर मतलब? हाँ, ये आपको बाद में मालूम हो जाएगा, फरकत करें बहुत से पयामबर दीगर पयामबरों पर फजीलत और बरतरी रखते हैं जादा जान, तो क्या आप से पहले भी बहुत से पयामबर गुजरे हैं? हाँ, मेरी जान, उससे पहले भी कई पयामबर गुजरे हैं और मेरे बाद भी आते रहेंगे तमाम इंसानों के बाप हजरत आदम है नुह और मेरे दादा इबराहीम मुझसे पहले गुजरे है और यूसुफ और दीगर पयामबर मेरे बाद होंगे आखरी पयामबर के जिनका नाम एमद है मेरे चचा इसमाईल की असल से होंगे बाबा, कौन से पयामबर तमाम पयामबरों से बंतरो बालत है वो जिनकी लगूत का दाइरा सबसे वसी है हर फरस्दाला नभी किसी खास खृत्ते की एदायत पर मामूर किया जाता है बसलिए मैं सिर्फ अपने कौम की एदायत पर मामूर हूँ लेकिन एक पैम्बर ऐसे भी हैं जो पूरी काइनात पर खुदा के एकामात के नफास पर मामूर है और वो आखरी पैम्बर है बिन्यमीन अभी तक क्यों नहीं आया क्या वो ये नहीं जानता कि मैं उसका मुंतजर हूँ परेशान मत हो ये बाबा मैं अभी जाकर देखती हूँ मैं जमीनों पर दखम पाशी के लिए गया हुआ था अगर चे पैदावार ना काफी है लेकिन अगर ये कम निकदार भी काश ना की गई तो हम सब भूख से मर जाएंगे भग गया था सोचा पहले जरा आराम कर लूँ फिर बाबा से मिलने जाओ बिन्यामीन तुम तो जानते हो कि वो सुरज खुरूप होते ही तुम्हारा इंतजार करने लगते है तुम्हें उन्हें यू इंतजार नहीं करवाना चाहिए कभी कभी कोई काम पर जाता है तुम्हें मस्रूफ हो जाता हूँ दानिस्ता तो ऐसा नहीं करता न बिन्यामीन बहाने मत बनाओ क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हें बाबा से मिलने जाना चाहिए था क्यों नहीं क्यों नहीं जानता चाहिए जानता हूँ मासक खाहूँ अच्छा चले आप बाबा को मजीद इन्तजार मत करवाएं चले मुझे माफ कर दीजिए बाबा बाबा मैं वादा करता हूँ जमीनों से बाबसी पर सबसे पहले आपकी कदम बोसी के लिए आउँगा यूसुफ के जुदाई में मैं जिस करव से घुज़रा हूँ वही मेरे लिए काफी है अब तुम मुझे और तकलीफ मत पहुचाओ मेरे बच्चे खुदा मुझे हरकिस न बख्षे अगर मैं आपको कोई तकलीफ हो जाओ दू यूसुफ के बाद मेरा तुमारे सिवा कोई नहीं तुम्हे देखने से मुझे तसकीन मिलती है तुम्हे तकलीफ की तुम्हे हर सोदीए जरूम इसमें नाखने, जिरूम पर्जूम्ह आखने, decreasing हो भी और पिसमें आसलें, थिसमें ऐसक्रि पर्जूम्ह आखने पर्जूम्ह पर्जूम्ह अगर आपको याद हो तो मैंने आमून और आएने आमून परस्तिक के खिलाफ इक्दामाद करने के लिए जनाब फर्मारवा को हमेशा किसी मुनासिब वक्त का इंतजार करने का कहा था कहीं अब वो मुनासिब वक्त तो नहीं आ पहुँचा है जी बिलकुल बानू नफरिती और आसनाथ हमें युजार सीफ के साथ तनहा छोड़ दे माबद आमून के तरफदारों की अक्सरियत अब अकलियत में तब्दिल हो चुकी है और उसके खजाने भी खाली हो चुके है मेरे इल्म है और ये भी के मिसर की अक्सरियत यक्ता परस्त हो रही है अब तमाम शहरों में ये मुनाली करा दी जाए कि आज के बाद मिसर के लोगों का सरकारी आईन आईन यक्ता परस्ती होगा आपने सुना जनाब हो रहूँ हम यक्ता परस्त है और आज के बाद आमुन परस्ती जुर्म शुमार की जाएगी इसके बावजूत के माबद आमुन मेरे लिए कापले इत्राव है लेकिन मैं अपने नजरियात और खायद पर अपने खुदावणदगार के फरमान को गर्ची दूँगा हमें आपसे इसी जवाब की तवक्ती जस तरह आपने सरहदों को दुश्मनों से पाक किया है उसी तरह शेहरों को भी इस शिर्कों बुदपरस्ती से पाक करना होगा फर्वारवा के हुक्म कता दे हूँ अपने फरमान को नाफिज उलमन समझे हमें माबद की मजाहिमतों और यक्तापरस्तों और बुदपरस्तों के माबें तसादम के लिए हमावग्त आमादा रहना होगा बेहतर होगा कि लश्कर मिसर को भी मुक抹मल आमाद़ी का हुक्म दे विया जाए आइन मुम्किन है कि हमें उठते हुए फिक्नों को खामोश करना पड़े बावजूद इसके कि मैं कुछ तो खून के शदीद मुखालिब हूँ लिकिन कोई और चारा भी नहीं इज्तिनाब नागुजीर हो चुका है हमने बरसों सबर क्या और माबत के खिलाब हर किसंद की कारवाई को इलतवा में डालते रहे महज इसलिए ताके इस तबदील ये आइन में बेगुनहों का खून कम से कम पहे आप फिक्र मत कीजिए मैं उमीद करता हूँ कि कोई खूनरेजी नहीं जनाब आखनातून और जनाब यूजार सिफ गहरी दिली वाबस्त की रखते हैं परमारमा जनाब यूजार सिफ को एक रहनुमाय इलाही की नजर से देखते हैं आई नभी खुदा दूआ कीजिए कि इस तर्दीली आईन में किसी का खून न बहे और किसी बेगुना की जान सायागा आला आदाफ के हसूल के लिए बहुत भारी प्यमत चुकानी पड़ती है बसावकाद इमान के पौदे की आवियारी के लिए बहुत जादा खून बहना पड़ता है यही खून है जो तारीक दिलों को रोशन और मुर्दा दिलों को जिन्दा करता है लेकिन इस सब के बावजूद में उमीद करता हूँ कि खुदा बंद यक्ता अपने पैरोकारों की नुफरत फर्माएगा और इस मुबारिजे में खुफर औ शेख पर इमान को गल्ब आता फर्माएगा पुर मिसर में खासिद रवाना कर दो और हर जगा आइन यक्ता परस्ति के बतौर सरकारी आइन एलान करा माबद के सर्बराहों को भी खबरदार करा दिया जाए कि आज के बाद आमून परस्ति की तर्वी जो तबलेग जुर्मार की चाहेगी और मुनाद करने वालों को हुक्म दे लें कि शहर शहर जाकर ये खबराम कर दी चाहेगी जाओ उमीद करता हूँ कि आमून मेरे समर्पर मजे बखश देगा क्योंके मैं माचबूर हूँ मैं जिस तरह आमून को मिसर का अजिम खुदा समझता हूँ उसी तरह आखनातून को भी मिसर का जिम फर्वारबा और खुदाओं को बेटा गिर्दानता हूँ अगर्चे आखनातून आमून का एक नाखलब बेटा है कि जिसने अपने बाप आमून के साथ खयानत की है और उसके आएं को बदलने का हुक्म दिया है जिनाब आखनातून और अधीद मिसर जिनाब जुजारसी पर हकीम के मताबिक आज से सर्जमीन मिसर का सरकारी आएं आएं यक्ता परस्ती है लिहाद आज से परस्तिश आमून और दीगों खुदाओं की परस्तिश करना गुना और जुन जुमार किया जाएगा मुझे पता था कि आखरकार जुजारसी रूत परस्तों की बिसाथ उलटकर रख देगा लेकिन काहिनों से हुश्या रहना होगा वो लोग खामोश नहीं बैठेंगे लेहाद आज से परस्तिश आमून और दीगर खुदाओं की परस्तिश करना ना काबे मापी जुर्ण शुमार होगा खुद युजारसी ने हमारे लिए क्या कर दिया है जो अब उसका खुदा हमारे लिए करेगा युँ कहो ना गए चुकि युजारसी ने तुम्हें बलंदी से पस्ती में ना खड़ा किया है इसलिए तुम उसके मुखालिफ हो वरना हमने तुजारसी ने महरूमों और मोताजों के खित्मों तो भलाई के सिवा कुछ नहीं देखा है उसने तुम्हारी खित्मत नहीं की मैंने और मुझ जैसों ने तुम्हारी खित्मत की है उसने आमून के खजानों और हम जैसों की जैबों को खाली किया है ताके तुम जैसे फकीरों और मताजों के पेड़ बर सके तुम जैसें को जो के युजार सीफ के जखम खुरदा हैं उनकी मुहास्वत करनी भी जाएए हैरा तक तुम लोग किस तरह एक दिखाई देने वाले और हाधिर खुदा आमूर को छोड़ कर एक अंदे के और गाइब खुदा की परस्थिश करते हूँ इसलिए कि तुमारे इन दिखाई देने वाले और हाधिर खुदाओं ने हमारे लिए कुछ नहीं किया है जबकि युजार सीफ के अंदे के खुदा ने हमें कहत और गुलामी से निज़ा दिलाई है हम युजार सीफ के उस अंदे के खुदा को तुम्हारे इन दिखाई देने वाले खुदाओं से कहीं ज्यादा हाजिर नाजिर मानते हैं खुदावनकार मिस्र जनाब आखनातून बज़र्ग और जनाब युजासी भकीम के मताबक आज से सरखमीन मिस्र का सरकारी आएन आएन यक्ता परस्ती है नहाज आज से परस्तिश आमून और दिगर खुदाओं की परस्तिश करना ना काबे माफि जुर्ण शुमार होगा खामोश हो जाओ खवीशो बंद करो तो राफात बख रहे हो काहिन तुम्हे अपनी जान अजीज नहीं है जो इस तना आखनातून के फर्मान के खिलाब बोल रहे हो या आखनातून ने तुम्हे हुक्म दिया है कि कुछ आओ बादार में जाकर इस बाद की द्रशीर करो बेकल जनाब आखनातून और जनाब उजाद सीफ का फर्मान है और जो कोई भी दीने अक्ता परस्थी की मुखलबत करेगा वो कैट कर दिया जाएगा मैं जान चाथा कि उजाद सीफ के इन तमाम इक्तामात के नहीं ही नकायद हो अभी भी अक्सरियत आमून की पैरुकार है बहुत से लोगों ने माबत के बाहर इस्तमा किया हुआ है और आमून के दुश्मनों से मबार्शे के लिए आमादा हैं हम अपनी बका की खातर दिफार करने पर मजबूर है लहाज़ हम युजार सीफ से मकाबला करेंगे आखना तो उनको अभी कहिनान माबत की ताकत का अंदादा नहीं है किस ताकत की बात कर रहे हो हमारे पास अब तो अलस्कर तक तो है नहीं इसी आवाम के जरिए अगर हम उने ही आमादा और मुशला कर दे तो आप देखेंगे के वो किस तरह मकाबला करते हैं खुराओंगारे मिस्ट जनाब आखनासून और जनाब युजार सीफ हकीम के फर्मान के मताबिक आज से मिस्ट का सरकारी आई आईन यक्ता परस्टी है लहाज़ा परस्टिश आमून और दीगर गुटों की परस्टिश को छोड़कर आतून यानि खुदा यक्ता की परस्टिश लास्मी होगी मैं जानता था जानता था कि एक नाई दिन मिस्र के लोगों का दिन जक्ता परस्टी हो जाए लेकिन आज हमारे पाद चो कुछ है जानता था कि परस्टिश करने लगो जानता की परस्टिश करने लगो चोड़ो मुझे परस्टिश और इसकी हमायत करने जुर्ण नहीं है चोड़ो मुझे छोड़ो मुझे ख़ड़ो मुझे ख़दावनकार मिस्र जनाब आखना तून बज़र्ग और जनाब युजासी भकीम के मताबिक आज से सर्दमीन मिस्र का सरकारी आईन आईन यक्ता परस्टिए है लहाज आज से परस्टिश आमून और दिगर ख़दाओं की परस्टिश करना नाकाब माफि जर्म शुमार होगा आईन आमून काहिनों के लिए भला क्यूं कर बुरा होने लगा बहतरी इन पूरत ईजी जिद्वी ज मिन और मुरगन घिजाएं जवान और खुबरू दोशिजा हैं जब इन्हें मौिस्सर होंगी तो भला वो क्यूं आईन आमून के मुखालिफ होने लगे तो क्या ये जाइज है कि जुजार सीफ मिसर के तमाम लोगों को अपना और हुकूमत का घुलाम बना ले और हम जैसों को जिल्ट की पस्तिवत धकेल दे खर हमारे लिए तो कोई फरक नहीं पड़ता क्योंके हम शुरूर से ही खुलाम से और खुलाम की सी जिन्दगी गुजारी है हमारे लिए तो कुछ भी नहीं बदला खुलामी तो तुम जैसों के लिए दर्दनाख है जो खुद बहुत सो गुलाम रखा करते थे जुजार सीफ का सब्से बड़ा गुनाई यह है तुम जैसो को भी जबाने लग गई है वो हग बजानिब है बुलंदी से पस्टी की जानिबाना आसान नहीं होता सरजमीने में सरकातर कारी आईन आईने यक्ता परस्ती है आईसे आमून और दीगर खुदाओं के पैरोकारों को यक्ता परस्तों के साथ किसी भी किसम के जल्म और ज्याती का कोई हक नहीं होगा यक्ता परस्तों पर जल्म और ज्याती नाकाबल माफी जुर्ण शुमार किया जाएगा ये सर्क युसारसीव का कारणावा है सुनो है हो मेरे प्यारे दोश्तों लोग खुद उसकी परस्तिश करते हैं ये काफर नहीं अब उसके खुदा की परस्तिश करना पड़ेगी अलबता सच्ट ये है कि वह खुद और उसका खुदा दोनों ही लाइके परस्तिश है ये खुद आप उसके लाइके आमुणी के शहर में मखत्रिक नौ खुदाउ और उसके माबद के शहर में जटा परस तो आजाद है और आमून परस पावन नफरीन इन बेजान पत्थरों के खुदाओं पर नफरीन माबद आमून पर मैं कहता हूँ बस करो तुम्हें इनके खुदाओं के यू तोहीं नहीं करने चाहिए आखिर आप किसके तरफदार हैं मैं आमून पर लानत भीजना चाहता हूँ काहिनों की तोहीं करना चाहता हूँ तुम अगर उनके खुदाओं की एहानत करोगे तो वो भी तुम्हारे खुदाओं यक्ता की एहानत करेंगे क्या तुम ये पसंद करोगे नहीं नहीं हर्गिस नहीं लेकिन खदावंद यक्ता की कसम, मैंने इन अरबाब माबद के हाथों इतने गरंज उठाए हैं कि मुझे अपने गुसे पर काबू पाना मुश्किल हो गया है वाह, क्या खूब तमाशा खड़ा करवा दिया है यूसफ तुमने तुम हक पजाने पो अगर मेरा खुदा भी मुझे पर ऐसी बेशुमार इनायाद करता है मैं भी जमीन और आस्मान को उसके परस्टिश करने पर मजबूर करते थी या बाक है, मुझे से क्या काम है अली जनाब, वो काफिर लोग आमोन परस्टी की मजब्मत और यक्ता परस्टी की तर्वीच कर रहे हैं हम ये जनना चाहते हैं, कि अब जनाब आखमा हूँ का क्या फैसला है और क्यों कोई कार रवाय नहीं करते मसलसल मुनादी की जा रही है और यक्ता परस्टी का बतोर सरकारी आईना एलान किया जा रहा है क्या वो लोग अलल एलान यक्ता परस्टी की तर्वीच कर रहे हैं? हमने खुद को खौल में बंद किया हुआ है और अपने अतराफ से बिलकुल बेख़बर है जब कि युजार सीफ ने अपना काम कर दिखाया है और आखरकार आम उन परस्तों की रूपर कारी जर्ब भी लगा ही हमें कुज करना हुआ हमें मिल बैट कर बंसुबा बनाना हुआ जिस वक्त आपको लाहे अमल बनाना चाहिए ता नहीं बनाया जिस वक्त मैंने कहा था कि युजार सीफ और आखनातून को रास्ते से हटाय दे नहीं हटाया और आप उनसे निमटने के लिए मनसुबा साजी करना चाते है मैंने हर जूरूरी एकदाम जो करना चाहिए था किया अलबता हर वो एकदाम जिस ने युजार सीफ को काम्याबी से हमकनार किया है आप उन्हें सिर्फ बैठ कर आमाशा किया है मुझे मानना पड़ेगा कि युजार सीफ और उसका खुदा भाब कादिर और तमाना है खुदा युजार सीफ का भी नहीं बलके हम ना लाएक ना तमा है क्या पादियामून खुद को जनाब आखमाहू से ज़्यादा अकनमत समझता है क्यों ना समझें जब आखमाहू की फहम फरासत किसी काम नहीं आई तो साहर है कि ऐसे में पादियामून को अपनी सलायतों पर ही बरुसा करना पोड़ेगा मैंने देखा तो नहीं लेकिन उसकी खुदरत का मुशाइदा जरूर किया है युजार सीफ तो मिरे लिए काबल एतराम है लेकिन युजार सीफ का खुदा है कौन जो उसकी परस्तिश करूँ जब तुमने उसे देखा है और उसे पेचाद दे हो तो हमें भी बताओ ताके हम भी उसे जान सके युजार सीफ का खुदा वो ही है जो उसकी बताए हुई ताबीर को सच साबित करता है और उसके किये हुए वादों को आमली जामा पहनाता है अगर्चे मैंने उसके खुदा को नहीं देखा वो खुदा जो अपने पैरोकारों के लिए कुछ भी नहीं कर पाए और नहीं उनके किसी भी दुक और दद का मदावा कर पाए क्या वो खाबले परस्तिश है हाँ वो खुदा जो अपने दुश्मनों से सकती से इंतिकाम लेता है वो खाबले परस्तिश है आज के बाद से आमून के दुश्मनों और यक्ता परिस्टों का जवाब यही होगा पादियम उनों और दीगर काहिनों के लिए एक इंसान का कतल करना एक जूटी मारने के मतरादफ है बहला कोई किसी बेगुना इंसान के जान इतनी आसानी से कैसे ले सकता है मैं तो काहिनों के साथ नर्मी से पेश आना चाहता था लेकिन वो इस काबल ही नहीं है आज के बाद आमून और दीगर खुदाओं की परस्टिश और आमून परस्टी की तब्लीग और तर्वीज जुर्म शुमार की जाएगी और उसके मुबलिगीं की सजा कैद होगी अगर दोबारा किसी यक्दा परस्ट को मारा गया तो माबत समय तुने निस्त नाबूत कर दूँगा जगा जगा एलान आम करवा दीजे के आज के बाद बुद परस्टों को तब्लीग की अजाज़त नहीं और यक्दा परस्टों के साथ जुर्म और ज्यात्ती की सूरत में सख्त सजा के मुस्तहक करार पाएंगे ये दिखो ये रही है सुन रही हो ये सब यूजार सीफ के कारणामे है जब तक सब को अपने खुदा के परस्टिश पर मजबूत नहीं करतेगा वो दस्टपरदार होने वालत नहीं पता नहीं बानो इन तमाम हाला से आप खुश है या ना खुश यूजार सीफ के खुदा के परस्टिश की जानी चाहिए या नहीं अभी मैं किसी नतीजे पर नहीं पहुची लेकिन मेरा ख्याल है कि उस खुदा के परस्टिश करनी चाहिए अक्सर लोग तो जूसों के खुदा के परस्टिश करनी के बजाए खुद उसके परस्टिश करते हैं मुझे उसके खुदा का तो पता नहीं लेकिन तुमी बताओ वाकई वो लायक परस्टिश नहीं है अब तक मिस्र के तमाम नहमतों पर सिर्भ काईनों का अप्ने तस्रॉफ ठाइन था लेकिन आप तमाम नहमतों पर क्माम एलिमिसर का यक्सा रखोगा इसमें क्या हर्ज बोलो और क्या उसने दौcias अनलाइक अनकी तमाम दौज़त ले लिया बस इतना है कि बजाए उसके किच्छान प्टक के समझ में छोटे छोटे चोटे ज़राद चणा कर जमीन पर किर पड़े बड़े बड़े और मोटे मोटे कंकर पड़े के लिए तो हे किया तो ही यादे युजरासी बचपनी से खुलामों और महरूमों से बड़े मुखबंस पेश आया करता था एक पार मैने एक मुधी उसे हधियतन दिया तो उसने वो पेचकर सब कस्र के خिदमत्कारों पर खार्च कर दिया हमेशा पस्त के खिदमतकारों और गुलामों से जाकर उनकी एहवाल पुर्सी किया करते थे हमेशा उनके गम गुसारी किया करते थे और उनकी मदद करते थे क्या बात है थोड़ो मुझे थोड़ो चन्सालों में सिर्फ माबट के खादमों और काहनों की फिकर में लगे रहे और खुछ अवाम से उनके दरपेश मसायल से बिल्पल गाफिर है जो होना तास्व हो गया अब हमें चारा एकार सोचना होगा कितने ही लोगों ने युजार सीफ और आकनातून की जान लेने का सिर्फ कस्थ किया था लेकिन हमें बहुत पहले ही इन दोनों का काम तमाम कर देना चाहिए था पिरे ख्याल है कि अब ही हम लोगों को आमून के गिर्चमा कर सकते हैं आमून की इस बाकी मांदा दौलत से लोगों को खरीद कर उन्हें मसल्ला कर सकते हैं ख़दा ए युजार सीफ के पहरोकारों के लिए कहीं भी जायामान नहीं होनी चाहिए हमें हर वक्त उनकी ताक में रहना चाहिए अब तक माबत के काहिनों और आमून के तरफदारों की बड़ी तादाद गिरिफतार की जा चुकी है यानि जो भी युजार सीफ के खुदा की एहानत करता है वो गिरिफतार कर लिया जाता है पादिया मून को चाहिए कि वो अपने सिपाहियों के हमरा जाकर अपने निगरानी में गुदाम पर हमला करके माबत के लिए उनकी गंदुम को अपने खब्से में ले लें मैं उनको ऐसा सबक सिखाना चाहता हूँ कि उन्हें छटी का दूद याद आ जाए ये गुनासिब हल नहीं ये जो तुम कह रहे हो ये खुशकुशी है आप मुनासिब और ना मुनासिब ही में लगे रहे हैं मुझे कुबूर नहीं कि कोई और मुझे हुकम सादिर करें आपकी इसी खामोशी ने सब कुछ बरबात कर डाला तुम सिर्फ जाने गवाओगे और मैं आईने आमून परसी की बखा और आइंदा की फिकर में हूँ और तुम्हें इंतकाम लेने की फिकर सारा सोचने डोटा के कोई मुनासिब हल मिल सके आप यूही बैठे बस मुनासिब हल तलाश करते रहिए अब मुझे ही कुछ करना होगा और क्या करना है खूब जानता हूँ मैं अमीद करता हूँ कि ये मामले को मज़ीद ना बिखार दे अगर आप मुछ से पूछे तो मैं यही कहूँगा कि अपने वजूद से बरतर और बालातर वजूद की परस्तिश कीजिए एक एसी हस्ती के जिसकी तमाम सिफात आपकी सिफात से बढ़ कर हों आया पतथर और लकडी आप से बरतर है या आप उनसे मुख्तलिफ अक्साम के जान्वर आप से बालातर है या आप उनसे इसमें कोई شक नहीं कि तमाम मखलुकात आप से कमतर और आपकी ताबे है यानि हम तमाम मौज़ूदात से बालातर हैं चनाब याकिन theorem हम एनसान तमाम मखलुकात से बरतर अ बालातर है क्या आप मुझे कोई ऐसी हस्ती बता सकते है जो इनसान से भी बालातर हो तमाम खुदा ये हम इसानों से बालतर हैं वो खुदा जो फुद पत्थर और लकडी के तर शीदा है यानि पत्थर और लकडी आप से बालतर हैं ये बे जान, ना तवां और बेबस खुदा कि जिन के बस में न कोई खैर है न शर्फ वो ज्यादा लाइके प Easter है वो खुदा यक्ता के जिसने अपनी दाजवाल कुदरत से साथ साल बारिश बरसाई ताके आप लोगों को कहत के जमाने में मौत से निजाद दे हम उस खुदा की परिश्टिस करते हैं जिसने अपने खदाकार बंदों की निजाद के लिए अपना प्यांबर भीजा और उसे सालों मुख्ति वजिर्टों और तकलिफों उसे गुजारा और परसों उसे जन्दान की तनाई में रखा ताके एक दिन उसकी विसातत से अपने बंदों को निजाद दिनाए अगर हम माबत से इसी हुलिये में बहार निकले तो सब भाब जाएंगे के हम जंग का इरादा रखते हैं और जाहर है के फिर वो हमसे मुकाबले पर उतर आएंगे प्यादा बेतर होगा के हम सादे लिबास में जेरे लिबास हतियार छुपाए हुए ठीक दो पहर के वक्त जब सूरा जैन दर्मियान में हो तब गोदामों के सामने मिलेंगे अलबता मैं अपने सिपाहियों के साथ हमेशा की तरह गंदुम लेने की खर्द से गोदाम पहुंचूँगा और मुनासिब मौका मिलते ही हम वहां के कारकुनों और सिपाहियों और निग्लिवानों पर हमला कर देंगे और हम लोग तमाम गंदुम अपने कबजे में लेंगे और अगर किसी ने भी मजाहिमत की मार डालेंगे और अब तीन तीन चार चार के टोलियों की सूरत में खामोशी से माबद से बाहर निकलें और गंदुम लादने के लिए कुछ जानवर भी अपने साथ ले लेंगे कि भी में पने साथ लेंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो का उना वु करो झाला और अफमूशक आप मैज नन शायर है हम एले तैप। प्रख़दे मने! अगला शाख्स एले टिप्स तीस ते माने अगला शाख्स पंदरा पे माने आगया है तीस ते माने अगला शाख्स क्या हुआ? क्या हुआ? दस ते माने अगला शाख्स तीस ते माने आगया है पंदरा आगया है दे माने अगला शाख्स कर दो कर दो खुदा करे कहीं देर न हो गई हो सब्द जहरी लबास दल्वार चुपाई हुई थी जल्दी करे हैरान क्यों है हम भी दूसरों की तरह गंदुम लेने के लिए हैं क्या इससे पहले मावबत ने कभी आपसे गंदुम ने ली अग्ला शक्स पीस तेमाने अग्ला शक्स पजास तेमाने वच्टनी ली दो सुप प्रंट झाङ़ बोर्टनी करे अल्ड़ देमाने वटनी से बाइश प्रंटनी भान प्रंटनी प्रंट प्रंटनी झाल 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 फकल झाल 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 ही सकता है जाल झाल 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 को साथ il हल दुआ झाल हो पाईों से लोखेद पिज्दाग, क्षिश्धोर, फो fine Costa with the nut Α कर से लो कर दो कर दो मुझे लो खूज। करनाफे युजर्साथ यागे है आपको पकड़ो जाने ना पाई कि टार बंगे युजर सी भाकए कि एंति और जुछ है बाग नहीं है कि लिए युजर सी भाकए कि युजर सी भाकए कि लिए अपहर जुछ है पागे बिन्तु आपको ये क्या हो गया है? ये उसार सी खुदा कर शुक्र है कि नभी खुदा को कोई गुदन नहीं पहुचा ये उसार सीफ की रह में चांदेना बड़ी सादब है ये उसार सीफ ये उसार सीफ मेरे लिए मेरे लिए खुदावन्द आपको अपनी जवारे रहमत में जगाते बिन्तु आपने राये खुदा में जान दी है और आपको एक मर्दे खुदा की तरह ही मौत आनी चाहिए थी। इन्हें अपने साथ ले जाए आमून के सिपाहियों को जिन्दान ले जाएं जख्मियों की मर्हम पट्टी करें और मक्तुलीन को तद्द्वीन के लिए ले जाएं आपके शोहरों के गातलों से कसास लिया जाएगा इनका खुम बहा इन्हें अपने खुम से अदा करना होगा चरें रास्ता दो, एक तरा बोजाओ आगे हैं आगे हैं चली करें आगे हैं आगे हैं मैने अपने सात्यों के साथ गुदाम ऊपर हमला करके बहुत बड़ी मिगदार में कंदुम अपने कब्धे में लेए थी लेकिन एन मौके पर युजर गया और तमाम काया पलट गई हमारे कुछ साथी मारे गए और को जखमी हो गए मुझे भी कई जखमा हैं लेहाजा हमें मजबूरां पीछे अटना पड़ा तुम से चो आमून बचाए पाजी आमून अगर युजा सीव ना भी पहुंचता और तुम भी खैरिये से वापस लोटाते तब भी यकीन रखो आखनातून इंतकामन जमीन असमान एक कर देता बिलकुल वैसे ही जैसे कि अब वो करेगा देखना अब कुछी देर में लशकरे आखनातून यहां पहुंसता ही होगा अब क्या करना चाहिए